नमस्कार, मैं हूं अवंतिका श्रीवास्तव। Bansal News की खास पेशकश लक्ष्य में आप सभी का स्वागत है। अगर आप भी अपने करियर को सुनिश्चित करना चाहते हैं तो ये कार्यक्रम आपके बहुत काम का है, क्योंकि हमारे इस प्रोग्राम में एक्सपर्ट्स करेंगे आपका मार्गदर्शन और बनेंगे लक्ष्य हासिल करने में मददगार। हमारे खास कार्यक्रम लक्ष्य में हम उन लोगों से आपको रूबरू कराते हैं जो शिक्षा के लिए बेहतर काम कर रहे हैं, छात्रों के मन में करियर को लेकर उठने वाले सवालों को जवाब देते हैं और कैसे शिक्षा का स्तर बढ़े इसके लिए निरंतर प्रयास कर रहे हैं। लक्ष्य की आज के इस खास पेशकश में आज हमारे साथ मौजूद हैं अभिषेक सोनी, जो कि इलस्टर कोचिंग क्लासेस के डायरेक्टर हैं। साथ में मौजूद हैं स्नेहा, जो कि इसी कोचिंग क्लास के स्टूडेंट हैं। लक्ष्य में आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
चलिए चर्चा की शुरुआत करेंगे। सबसे पहले अभिषेक जी, पहला सवाल आपसे ही, क्लासेस के बारे में बताएं और किस स्ट्रीम के कितने स्टूडेंट्स यहाँ पर मौजूद हैं, इस जानकारी को साझा करें।
इलस्टर कोचिंग क्लासेस की स्थापना मेरे और मेरे मित्र ने मिलकर 2015 में शुरू करी थी।
जी।
आज सात साल से हम लोग का अथक यही प्रयास है कि हम एक बेहतर शिक्षा बच्चों तक पहुंचा सकें, जहां पर थ्योरेटिकल नॉलेज तो बच्चों को हमेशा मिल ही जाता है, बट हम लोग कोशिश करते हैं कि डिजिटल के थ्रू या टेक्नोलॉजी का यूज़ करके किसी भी तरह से बच्चों के पास एक प्रैक्टिकल नॉलेज भी पहुंच सके। जैसे कि हमारी टैगलाइन है इनोवेट योर फ्यूचर, तो हम बच्चों को आने वाली किस तरीके की नई उपलब्धियां वो हासिल कर सकते हैं, क्या-क्या नई अपॉर्चुनिटीज़ उनके पास आने वाले समय में हैं, उनको उस प्रकार से भी हम उनकी उनकी तैयारी करवाते हैं। हमारे पास generally PCM, physics, chemistry, maths, bio के स्टूडेंट्स रहते हैं और यही सारी हमारी अभी कोशिश है कि आगे हम और अच्छा भी करते रहें।
बिल्कुल, यानी कि इलस्टर में ना सिर्फ थियोरेटिकल नॉलेज बल्कि प्रैक्टिकल नॉलेज पर भी पूरा पूरा ध्यान दिया जाता है। आ, स्नेहा, आपसे बात करना चाहूँगी, आपका शेड्यूल क्या है, क्या हॉबीज रखती हैं आप, अपने बारे में बताइए।
हाँ, मेरा नाम स्नेहा गिंडोडे है। मैं क्लास ट्वेल्थ में हूँ और मेरी स्ट्रीम पीसीएम है। मैं अपना स्टडी शेड्यूल रोज़ रात में बना के सोती हूँ कि मुझे अगले दिन क्या पढ़ना है, तो इससे अपना गोल एक्चुअली सेट रहता है। मैं रोज़ अपना शेड्यूल सेट कर लेती हूँ। उसके बाद मैं मॉर्निंग टाइम प्रेफर करती हूँ क्योंकि मॉर्निंग टाइम में जो स्टडी का इम्पोर्टेंस है वो ज़्यादा रहता है, क्योंकि उस टाइम पे आपका मूड फ्रेश रहता है तो आप ज़्यादा अच्छे से पढ़ सकते हो। आप जो भी पढ़ रहे हो वो आपको याद रहता है उस टाइम पे, इसलिए मैं ज़्यादातर मॉर्निंग का टाइम प्रेफर करती हूँ। और अगर मॉर्निंग में अगर नहीं हो पाता है तो मुझे मतलब मेरा शेड्यूल ये रहता है कि मुझे रात तक उस टॉपिक को कैसे भी कंप्लीट करके ही सोना है, क्योंकि अब नींद भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो नींद भी प्रॉपर चाहिए है, इसलिए रात को दस बजे तक के उस टॉपिक को कैसे भी कवर करना है, ये मेरा हमेशा गोल रहता है।
बिल्कुल, यानी कि इस तरह से आप अपना शेड्यूल एक दिन पहले डिसाइड कर लेती हैं, अगले दिन आप क्या करने वाली हैं।
Yes ma'am.
डॉक्टर अभिषेक, आपसे भी मैं बात करना चाहूँगी, जानना चाहूँगी जिस तरह से शिक्षा के क्षेत्र में आपके भी निरंतर प्रयास रहे हैं और प्रयासरत हैं आप आगे भी इस उज्जवल भविष्य के लिए, लेकिन शिक्षा के क्षेत्र में बंसल समूह के भी कई सारे योगदान हैं, उन योगदानों को आप किस तरह से देखते हैं?
हम्म। जैसा कि हम जानते हैं बंसल की स्थापना 2000 में हुई थी। पिछले 22 सालों में मुझे एक इंस्टीट्यूट जो एक सेंट्रल इंडिया में एक बढ़ता हुआ इंस्टीट्यूट दिखता है वो बंसल इंस्टीट्यूट है। इसकी जो टेक्निक है टीचिंग की और जो जिस तरीके से ये बच्चों को प्रिपेयर करते हैं आने वाले समय के लिए, मैं उन चीज़ों से Bansal institute, Bansal group of institute से बहुत ज़्यादा प्रभावित हूँ।
बिल्कुल, यानी कि तमाम योगदान जो बंसल ग्रुप की तरफ से एजुकेशन की फील्ड में किए जा रहे हैं, आप उनसे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हैं।
जी।
टेक्निकल एजुकेशन की अगर बात करें स्नेहा, तो आजकल स्टूडेंट्स चाहते हैं कि मॉडर्न वेज में नॉलेज उन्हें मिल सके। आ, आप किस तरह से देखते हैं टेक्निकल एजुकेशन को और बंसल समूह की किन नीतियों को पसंद करती हैं?
हाँ। जो बंसल इंस्टीट्यूट है वो बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल स्टडी में बिलीव करता है। हम लोग जब बंसल इंस्टीट्यूट में गए तो वहाँ के टीचर्स भी बहुत अच्छे हैं, उन्हें बहुत अच्छे से इंटरेक्शन किया। वहाँ के जो प्रैक्टिकल लैब्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और बंसल का हमेशा से यही रहा है कि उन्हें बच्चों को नॉलेज प्रोवाइड करनी है। वो बहुत ही लिटिल फीस में बहुत अच्छी नॉलेज प्रोवाइड करते हैं और प्रैक्टिकल स्टडी पे वो फोकस करते हैं। और आज के जो जनरेशन है they need more practical studies because theoretical में ये प्रॉब्लम होती है कि थ्योरी में समझ लेते हैं बट प्रैक्टिकल अगर आप चीज़ को देखते हैं तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होती है।
बिल्कुल, यानी कि प्रैक्टिकलिटी पर आप ज़्यादा बिलीव करते हैं। अभिषेक, हाँ। आपकी ओर मैं रुख करना चाहूँगी, आपसे ये जानना चाहेंगे कि जिस तरह से टेक्निकल एजुकेशन की इंपॉर्टेंस के बारे में हमें स्नेहा ने बताया है और आप इस चीज़ से काफ़ी करीब से जुड़े हुए हैं, आप समझते हैं इन सारी चीज़ों को, इसलिए आपसे ये जानना चाहेंगे कि इस तरह से टेक्निकल एजुकेशन को हर वर्ग के क्षेत्रों में उपलब्ध कराया जा सके, इसके लिए क्या कुछ कदम उठा सकते हैं?
जी। पहली चीज़ तो हमें सबसे पहले काम करना होगा एलिमेंट्री एजुकेशन पर, क्योंकि आजकल स्कूल के स्तर पर उतनी एलिमेंट्री जो बेसिक आइडिया बच्चों को दिया जाता है, कई बच्चों के पास ये आइडिया ही नहीं होता है कि उन्हें आगे करना क्या है या उनके पास क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो पहले हमें कोशिश ये करनी होगी कि उन तक ये बात पहुंचाई जाए कि आने वाले समय में और क्या-क्या नई चीज़ें आ रही हैं जिनसे आप जुड़ करके अपने भविष्य को बहुत अच्छे तरीके से बना सकते हैं। अब जैसे आने वाला समय पूरा साइंस एंड टेक्नोलॉजी, अभी भी समय साइंस एंड टेक्नोलॉजी का है। कोरोना में जो हमने क्लासेस ली वो ऑनलाइन क्लासेस ली, टेक्नोलॉजी की वजह से ही ले पाए, मतलब बच्चों का ज्ञान नहीं छूट पाया। कोरोना काल में भी बच्चों को निरंतर शिक्षा मिलती रही, ये केवल टेक्नोलॉजी की वजह से ही। और आने वाले समय में टेक्नोलॉजी में काफ़ी ज़्यादा स्कोप है, तो बच्चों को ये बेसिक नॉलेज देना पहले ज़रूरी है।
बिल्कुल, यानी कि बेसिक नॉलेज के साथ-साथ आप चाहते हैं कि आगे इस क्षेत्र में आगे बढ़ा जाए। स्नेहा, आपकी ओर अब मैं रुख करना चाहूँगी। यूजुअली स्टूल स्टूडेंट जो है वो स्कूल लाइफ में डिसाइड कर लेते हैं कि आगे जाकर क्या करने वाले हैं। आपने क्या डिसाइड किया है, किस प्रोफेशन में कदम रखेंगे?
मैंने अभी ऐसा डिसाइड किया है, इसी कोरोना काल में मैंने ऐसा सोचा कि अभी जैसे अब मतलब मैं टेंथ में थी जब कोरोना आया और टेंथ के एग्ज़ाम्स हो चुके थे, रिजल्ट्स नहीं आए थे।
हम्म।
और फिर हम लोग जब इलेवेंथ में गए तो बहुत ज़्यादा स्टार्टिंग में दिक्कत हुई क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस में एजुकेशन गेन करना उतना इफेक्टिव नहीं था जब, क्योंकि मतलब टैकल ही नहीं कर पाते थे कि कैसे समझे जो टीचर्स बता रहे हैं ऑनलाइन क्लासेस में।
जी।
तो मैंने यही सोचा है कि मैं सी एस से इंजीनियरिंग करके आईटी सेक्टर में जॉब करना चाहूँगी। आईटी सेक्टर में मुझे इंटरेस्ट है क्योंकि मुझे टेक्नोलॉजिकल चीज़ों में इंटरेस्ट है, क्योंकि मैं टेक्नोलॉजी से ज़्यादा अच्छे से कनेक्ट कर पाती हूँ। इसलिए मैं चाहती हूँ कि मैं आईटी और जो टेक्नोलॉजिकल फील्ड है उसी में जाऊँ।
चलिए, यानी कि स्नेहा ने तो डिसाइड कर लिया कि आईटी सेक्टर में आके वो अपना भविष्य देखती हैं। अभिषेक जी, कई बार ऐसे बच्चे होते हैं जो यूजुअली डिसाइड नहीं कर पाते हैं। स्टूडेंट लाइफ की अगर बात की जाए और पीयर प्रेशर की बात की जाए तो कई बार भटक जाते हैं उस राह में जिसमें जाने के लिए कई बार उनके फ्रेंड्स उन्हें फोर्स कर रहे होते हैं या पेरेंट्स। तो आप उन बच्चों की करियर काउंसलिंग किस तरह से करते हैं?
जनरली बच्चों को मैं केवल इसी तरीके से गाइड करता हूँ कि सबसे पहले तो आप अपना एक गोल डिसाइड करिए क्या करना है, क्योंकि अगर आप जैसे जैसे फुटबॉल खेल रहे हैं और उस फुटबॉल के मैदान में गोल ही नहीं है तो आपको वहाँ फुटबॉल खेलने का कोई मतलब नहीं है। तो जब तक हमें ये नहीं पता है कि हम ये काम कर क्यों रहे हैं, तब तक उस काम करने का कोई मतलब नहीं है। हमें उस काम जो भी करना है उसको इंटरेस्ट लेकर के करना है, या हमें वो काम करना है जिसमें हमारा इंटरेस्ट है। कई बार हम किसी चीज़ों का, जैसे लाइक अभी स्कूल में बच्चे रहते हैं, स्ट्रेस आउट हो जाते हैं सिलेबस को लेकर के, तो बच्चों को एक ही चीज़ मैं हमेशा कहता हूँ कि आप टाइम वर्सेस टास्क खेलिए। टाइम वर्सेस टास्क कहने का मतलब क्या कि कई बार बच्चे सेट करते हैं कि मुझे दो घंटे पढ़ाई करना है, तीन घंटे पढ़ाई करना है या चार घंटे पढ़ाई करना है। फिर वो टाइम देखते रहते हैं कि हाँ अभी दो घंटे में बस पंद्रह मिनट बाकी हैं, उसके बाद मैं बस छुट्टी, उसके बाद बस बाहर जाऊंगा, फ्रेंड से मिलूंगा।
हम्म।
बट अगर आप एक टास्क डिसाइड करते हैं कि मुझे ये चीज़ खत्म करनी है, तो आप टास्क बेस्ड करके ज़्यादा चीज़ें सीख सकते हैं रादर देन टाइम वेस्ट करके। कैरियर काउंसलिंग में बच्चे मेरे पास कई सारी चीज़ें लेकर के आते हैं कि सर ये चीज़ क्लियर नहीं है, तो मैं कोशिश करता हूँ कि उनका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, क्योंकि कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हो गया तो किसी भी तरीके का रीजनिंग सवाल आता है कि वो बच्चे उस तरीके से हल कर सकते हैं। यहाँ पर एक टीचर और साथ में पेरेंट्स का भी रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता। जैसे हमारे अब्दुल कलाम जी ने भी कहा था कि अगर दुनिया में कोई कुछ भी बदल सकता है तो केवल तीन लोग हैं, माता, पिता और टीचर। अगर बच्चा अपनी चीज़ें, अपनी जो भी प्रॉब्लम्स हैं, अगर इन तीनों से शेयर करता है तो वो उनमें कोई ना कोई उसको एक बेनिफिशियल, कोई ना कोई एक ऐसा जवाब ज़रूर मिलता है जहाँ से उसकी बहुत ज़्यादा मदद हो जाती है।
लेकिन अभिषेक जी, एट टाइम्स मैंने देखा है कि पेरेंट्स को कन्विंस करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। अगर एक बच्चा किसी फील्ड में इंटरेस्ट लेता है और आगे जाकर उस फील्ड को चूज़ भी कर लेता है, लेकिन उसके बावजूद पेरेंट्स की कहीं ना कहीं इच्छा रह जाती है कि जो हम चाहते थे अगर तूने वो कर लिया होता तो अच्छा होता, या अब अगर तू ट्राई कर सकता है।
हम्म हम्म।
तो इस तरह की कंडीशन में कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या वो सही राह पर हैं। आप ऐसे पेरेंट्स को क्या कहना चाहेंगे?
मैं पेरेंट्स को ऐसा कहना चाहूँगा कि आप देखिए, आपके बच्चे में अगर टैलेंट है और वो सही रास्ते पर जा रहा है, तो कई बार आप उसको रोक देते हैं कि नहीं ये मत करो, ये सारी चीज़ अच्छी नहीं है। कई बार बच्चे पढ़ाई से बाहर मतलब को को करिकुलर एक्टिविटीज़ में भी काफ़ी काफ़ी अच्छा करते हैं। लाइक किसी को डांस ज़्यादा पसंद है, बच्चे रो पेरेंट्स उसको रोक देते कि नहीं you have to become a doctor, आपको डॉक्टर ही बनना है, आपको ये डांस वांस में कुछ नहीं रखा है। तो अगर बच्चा को करिकुलर एक्टिविटीज़ में अच्छा है तो आपको वहाँ सपोर्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि आजकल बच्चा ज़्यादा समझता है, सोशली ज़्यादा चीज़ें इन्फ्लुएंस होती हैं। पेरेंट्स को डर केवल बस इस बात का होता है क्योंकि बच्चा सोशली इतना ज़्यादा एक्सपोज हो चुका है तो वो हर दूसरे दिन कुछ नया बनना चाहता है।
हम्म।
कभी वो डांसर बनना चाहता है, कभी वो व्लॉगर बनना चाहता है, कभी वो यूट्यूबर बनना चाहता है, तो वो इसका स्विच होता रहता है।
बिल्कुल।
क्यों पेरेंट्स समझते हैं इस चीज़ को कि आगे जाने वाला समय जो है वो बहुत ज़्यादा टिपिकल हो जाता है, क्योंकि वो आगे जाकर के जब आपके ऊपर जिम्मेदारियाँ आती हैं तो पेरेंट्स हमेशा चाहते हैं कि बच्चे को या तो गवर्नमेंट जॉब मिल जाए ताकि उसका फ्यूचर सिक्योर हो जाए, बट हमेशा ऐसा नहीं होता। कई बार बच्चे भी एक अच्छा डिसीज़न ले लेते हैं और बस आपको सपोर्ट करना है। अगर आप बच्चा उसमें इंटरेस्टेड है और वो आप उसको सपोर्ट करते हैं तो उसमें ही वो काफ़ी अच्छा कर सकता है और अपना फ्यूचर सिक्योर कर सकता है। तो पेरेंट्स के लिए बस एक ही चीज़ कहूँगा कि अगर आपके बच्चे किसी चीज़ के लेकर इंटरेस्टेड है और वो सही चीज़ है तो आप उसको सपोर्ट ज़रूर करिए।
बिल्कुल, बहुत ही अच्छी बात आपने कही अभिषेक। और अब स्नेहा आपकी ओर करना चाहूँगी। एक स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है साथ ही साथ एजुकेशन के फिजिकल एजुकेशन को भी देखना और फिजिकलिटी को भी समझना लाइफ की। और कई बार लोग मेंटेन नहीं कर पाते हैं, स्टूडेंट्स जो होते हैं वो इतना स्टूडेंट्स एजुकेशन में इन्वॉल्व हो जाते हैं कि कई बार अपने मेंटल और फिजिकल कंडीशन को ख़राब कर लेते हैं। आप इन दोनों के सामंजस्य को किस तरह से बरकरार रखते हैं?
मेरे हिसाब से एजुकेशन में बैलेंस डाइट और न्यूट्रिशन और हेल्थ का भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है, क्योंकि अगर अपन हेल्दी नहीं हैं तो पढ़ाई हो ही नहीं पाती है। अगर प्रॉपर जैसे अगर जैसे सुबह पढ़ाई कर रही हूँ मैं तो प्रॉपर डाइट लेती हूँ, प्रॉपर ब्रेकफास्ट, एक हैवी ब्रेकफास्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है स्टडीज़ के लिए, क्योंकि अगर अपन एक हैवी ब्रेकफास्ट लेते हैं तो पूरे दिन उससे चार्ज रहते हैं, मतलब एनर्जी रहती है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ये। और मेडिटेशन करना चाहिए, जैसे मैं रोज़ सुबह उठ के पढ़ने से पहले 15 मिनट्स मेडिटेशन करती हूँ, इससे कंसंट्रेशन पावर बढ़ता है। और अगर आपके पास टाइम है और अगर आपको घूमना पसंद है तो at least ten to twenty minutes rose walk करनी चाहिए, मॉर्निंग में या इवनिंग में, जब भी आपका टाइम हो। तो मैं रोज़ मॉर्निंग में पहले मेडिटेशन करती हूँ fifteen minutes and then fifteen minutes walk के बाद ही पढ़ने बैठती हूँ, क्योंकि मेंटल हेल्थ, फिजिकल हेल्थ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पढ़ाई के लिए।
स्नेहा, सोशल एक्टिविटीज़ की अगर बात करें तो किन एक्टिविटीज़ में आपका इंटरेस्ट है? सिंगिंग, डांसिंग?
डांसिंग में।
डांसिंग में आप ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। अभिषेक जी, इसी पर मैं चर्चा करना चाहूँगी। जिस तरह से मैंने पहले भी जिक्र किया, स्टूडेंट्स कई बार शिक्षा की तरफ, एजुकेशन की तरफ इतने ज़्यादा टिल्टेड होते हैं कि कई बार अपनी मेंटल कंडीशन को बिगाड़ लेते हैं।
हम्म।
मेंटल कंडीशन फिजिकल एजुकेशन के अभाव में या फिजिकल एक्टिविटीज़ के अभाव में ही सही, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि जो बच्चे होते हैं स्ट्रेस और डिप्रेशन से जूझ रहे होते हैं, क्योंकि कई बार इतना फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं स्टडीज से। क्या कुछ हैंडल करने की टेक्निक्स आप बच्चों को इसके लिए सिखाना चाहेंगे?
एक जनरली एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहूँगा। एक बूढ़ी महिला थी, तो वो रोज़ रुई लेकर के आती थी बाज़ार से, कपास काटती थी और उसका धागा बना करके मार्केट में बेच देती थी।
हम्म।
रोज़ उसका यही काम था। अब एक दिन लगा लोगों को, यार ये बूढ़ी औरत है, क्या किया जाए, ये रोज़ इतने दूर मार्केट आती है, कपास लेकर के आती है, धागा बुनती है, धागा काटती है, फिर जा कर के जमा कर देती है। हम ऐसा करते हैं, हम इकट्ठा इसको एक महीने का पूरा कॉटन इसके घर पर रख देते हैं, तो ये इकट्ठा सूत काटेगी और जो दुकान पे जो धागा खरीदता है वो धागा इस पे घर पर जा कर के इससे खरीद लेगा।
हम्म।
बट हुआ क्या, इन लोग ने ला करके दे दिया। अब एक दिन हो गया, धागा देने वो नहीं आई। दूसरा दिन हुआ तब भी कोई नहीं धागा काटा। तीसरा दिन हो गया तब भी कोई धागा नहीं काटा। चौथे दिन दुकान वाला खुद घर पहुंच गया अम्मा के घर, बोले कि अम्मा क्या हुआ? बोले बेटा मेरी तो तबीयत ही ख़राब हुई, मैं इतना सारा धागा कैसे काटूंगी। जनरली हुआ क्या कि जब उसके पास छोटा सा काम था तो वो जस्ट छोटा से काम को देख करके जस्ट उसको कंप्लीट करके फ्री हो जाती थी और रिलैक्स।
एग्जैक्टली।
अभी क्या होता है कि बच्चों के साथ यही होता है, इकट्ठा वो ढेर सारा बर्डन देख लेते हैं और सोचते हैं मुझे ये क्या करना है, और वो स्ट्रेस से फ्रीक आउट हो जाता है। उनके ऊपर चिंतित हो जाते हैं कि इतना सारा सिलेबस है, मुझे कैसे करना है, कैसे कंप्लीट होगा। वो उसी की चिंता में इतना समय गंवा देते हैं और उसके बाद फिर काफ़ी सारी परेशानी, क्योंकि स्ट्रेस जब कभी भी आता है तो वो अकेला नहीं आता, चिंता और भी सारी चीज़ें अपने साथ में लेकर के आती हैं। कई कई बच्चे जनरली हम देखते हैं कि एग्ज़ाम के टाइम पर ही बीमार हो जाते हैं। रीज़न एक ही रहता है कि वो इतना सारा सिलेबस देख करके लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की वजह से काफ़ी ज़्यादा बीमार हो जाता है।
जी।
तो मैं बस बच्चों को एक ही चीज़ कहता हूँ कि आप छोटे-छोटे टारगेट बनाएं। अगर कभी हमें ऊंची मंजिल पर चढ़ना है तो हम एक-एक सीढ़ी देख करके चढ़ते हैं, हम ऊपर मंजिल को देखते हुए नहीं जाते कि हमें बस ऊपर देख रहे हैं, निगाहें ऊपर हैं और बस चलते जा रहे हैं। हम एक-एक सीढ़ी पर कदम रखते हैं और ऊपर चलते जाते हैं। वो आपको वही करना है। जैसा मैं हर बच्चों को हमेशा ही सिखाता हूँ, टास्क वर्सेस टाइम आप सीखिए। आप बस एक छोटा-छोटा टारगेट डिसाइड करिए कि मुझे पर डे इतना सा ही काम करना है, दैट्स इट. आप आगे पूरे सिलेबस की चिंता मत करिए, छोटा-छोटा करिए, आसानी से सारी चीज़ें खत्म हो जाती हैं। अभी सीबीएसई के एग्ज़ाम 26 अप्रैल के बाद से हैं, तो अभी आपके पास इनफ टाइम है।
जी।
आप इस टाइम में भी आपको बैकअप लेकर के आ सकते हैं और खुद को इतना मोटिवेट करके रखिए कि मैं इसको कर लूँगा और वो आप कर पाएंगे। छोटा-छोटा टारगेट बनाइए और शुरू हो जाइए, आप बिल्कुल कर सकते हैं।
How do you think Abhishek ji Illuster इसके लिए काम कर रहा है? क्या एथिक्स हैं आपके इस इंस्टीट्यूट के और किस एथिक्स के जरिए आप बच्चों के भविष्य को करते हैं?
जनरली हमारे एथिक्स जो काम करते हैं, हम बच्चों का, हमारा टैगलाइन ही है इनोवेट योर फ्यूचर। हम बच्चों को केवल किताबी नॉलेज के हिसाब से नहीं सिखाते, बच्चों का क्या कैरिकुलम है, क्या वो आगे जा कर के सीखना चाहता है, आगे उसने भविष्य अपना किस चीज़ में देखा है। अगर वो बच्चा अपना गोल एक सेट नहीं कर पा रहा है तो हम खुद देखते हैं जनरली सब्जेक्ट्स के बेसिस पे कि उसका किस चीज़ में इंटरेस्ट ज़्यादा जा रहा है। हम केवल पढ़ाई पे ध्यान नहीं देते, बाकी जैसे आ, कोई कमज़ोर बच्चा है तो उसको एक्स्ट्रा क्लासेस दे करके या कैरियर काउंसलिंग करके कि बच्चा आपको क्या आ, परेशानी आ रही है। कई बार बच्चे ओपनली क्लास में खुलते नहीं हैं तो उनको one on one and one ये सारी चीज़ें पूछना पड़ती हैं कि आपको क्या परेशानी है, किस तरीके से कर सकते हैं, तो उसके लिए हम एक्स्ट्रा क्लासेस अरेंज कर देते हैं।
जी।
प्लस साथ में हम जो भी हम पढ़ा रहे हैं, बच्चे ने सीखा है या नहीं सीखा है, उसके लिए हम प्रॉपर टेस्ट ऑर्गेनाइज करते हैं, वीकली टेस्ट ऑर्गेनाइज होता है और उस हिसाब से फिर बच्चे को जज करके उसको उस हिसाब से पढ़ाया जाता है। क्योंकि आईक्यू लेवल हर बच्चे का सेम नहीं होता, हर बच्चा हर एक चीज़ को one one at a time में ग्रैप्स नहीं कर सकता।
बिल्कुल।
तो उसके लिए फिर हम कोशिश करते हैं कि हर बच्चा सीख सके, सब पढ़ें सब बढ़ें। जैसा कि बंसल इंस्टीट्यूट भी कहता है कि हमें सभी को आगे बढ़ाना है, तो वैसा ही हमारा भी कुछ प्रयास है कि सब बढ़ें सब पढ़ें।
बिल्कुल, बहुत ही अच्छा प्रयास आपका है। और अब स्नेहा से भी बात कर लेते हैं। स्नेहा, पिछले दिनों में आपको ले जाना चाहूँगी, जब कोरोना काल था और बच्चे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस फेस कर रहे थे ऑनलाइन क्लासेस को लेकर, किस तरह से शेड्यूल रहा आपका और क्या कुछ परेशानी आपने फेस की?
हम्म। कोरोना टाइम्स वैसे तो सभी के लिए बहुत ज़्यादा हार्ड था। जैसे ही स्टार्टिंग में ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हुई वैसे ही बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई क्योंकि ऑनलाइन क्लास को टैकल करना, समझना स्टार्टिंग में थोड़ा मुश्किल था। बट जैसे जैसे ऑनलाइन क्लासेस रेगुलर लगने लगी, कोचिंग्स की और स्कूल्स की, वैसे वैसे चीज़ें समझ में आने लगी। कोचिंग्स में भी प्रॉपर मॉक टेस्ट कंडक्ट किए, ऑनलाइन क्लासेस में सर, में भी सर ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। ऑनलाइन क्लासेस में भी टेस्ट कंडक्ट किए और अगर कोई डाउट है तो प्रॉपर फ़ोन करके या मैसेज पे भी आप पूछ सकते थे क्योंकि कोरोना में कोचिंग्स खुली नहीं थी, जा नहीं सकते थे, तो सब कुछ ऑनलाइन ही हुआ। और ऑनलाइन में तो स्टार्टिंग में दिक्कत हुई पर जैसे जैसे टाइम हुआ वैसे वैसे चीज़ें समझ में आने लगी ऑनलाइन क्लासेस में भी।
हम्म, अभिषेक जी, निश्चित है कि इस बात से आप भी इत्तेफाक रखते होंगे कि पिछले दिनों जो एनवायरनमेंट बच्चों को मिलना चाहिए था फिजिकल एजुकेशन के जरिए या एक सोशल एनवायरनमेंट जो स्टूडेंट को मिलता है, उससे वो वंचित रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
आ, क्या आपको लगता है कि आगे जाकर इससे थोड़ी सी परेशानी उन्हें हो सकती है?
आ, परेशानी तो बिल्कुल हो सकती है, क्योंकि जो एक इंटरेक्शन, फिजिकल इंटरेक्शन से जो बच्चा सीखता है, कई बार वो ऑनलाइन में नहीं सीख पाता, क्योंकि टीचर अपने तरफ से ऑनलाइन क्लासेस में काफ़ी एफर्ट कर रहे हैं। अब कई बार बच्चा होता है कि मोबाइल देख रहा है बट मोबाइल साइड में रख देता है और पता चल रहा है कि बच्चा सो ही गया है।
हम्म।
होता है जनरली ऐसा।
जी।
या बच्चे से जनरली जब मैं भी कभी ऑनलाइन क्लासेस लेता था तो बच्चा खाना खा रहा है और खाना खाते खाते ये क्लासेस ले रहा है, तो मतलब उस समय कंसंट्रेशन थोड़ा सा कम हो जाता है, या फिर क्योंकि जब फिजिकल इंटरेक्शन होता है तो उसका फोकस जो है वो हंड्रेड परसेंट एजुकेशन पर ही जाता है और वो चीज़ें ज़्यादा अच्छे तरीके से सीख पाता है।
तो जनरली हम कोशिश यही करते हैं बच्चों को कि सही तरीके से सिखा सकें, क्योंकि आगे चल कर के, क्योंकि आपके पास अभी केवल ऑनलाइन में जो नॉलेज नहीं है, कभी बच्चों को जस्ट प्रमोट कर दिया गया है, उन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिया। अब एग्ज़ाम एक जस्ट सिंपल वे है जो आपको जज करता है कि आपने कितना सीखा है। एग्ज़ाम केवल परसेंट बेस पे नहीं है कि आपको हाँ कितना कैटेगराइज कर दिया गया, आप 90 परसेंट है तो बहुत टैलेंटेड है। वो जस्ट आपको एक सेक्शन दे देता है कि आपने इतना अच्छा परफॉर्म किया, आपको आगे और कितना अच्छा करने की ज़रूरत है, आपको और कितना इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। अभी इस ऑनलाइन में जस्ट प्रमोशन की वजह से बच्चों को ये चीज़ नहीं पता चल पाई कि उन्हें इंप्रूवमेंट किस फैक्टर में ज़्यादा करना है। लाइक जस्ट उन्होंने आ, लिखे हैं सेक्शंस, असाइनमेंट्स लिखे हैं और जमा कर दिया और उसी बेसिस पर उनको एग्जाम में पास कर दिया गया।
बिल्कुल, काफ़ी डिफ़िकल्ट सिचुएशन है और आगे जाकर मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होने वाला है बच्चों के लिए, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स भी कई सारे हैं जो बच्चे जिनके लिए प्रिपेयर करते हैं। और इसी पर आ, मैं जिक्र करना चाहूँगी अभिषेक जी इस बात का भी कि पेरेंट्स कई बार बच्चों को फिफ्थ या सिक्स स्टैंडर्ड से मैं देखती हूँ कि आई I T JEE की प्रिपरेशन के लिए इवॉल्व कर देते हैं और कह देते हैं कि जाओ कोचिंग ज्वाइन करो, और स्टूडेंट के लिए मुश्किल हो जाता है कई बार स्कूल लाइफ के साथ साथ आई I T JEE की प्रिपरेशन फ्रॉम फिफ्थ स्टैंडर्ड। किस तरह से देखते हैं इसको और क्या आप इसका सपोर्ट करते हैं?
आ, मैं तो समझता हूँ अगर पेरेंट्स, कुछ पेरेंट्स का बस चले तो वो तो नर्सरी में ही बच्चों को डाल दें कि जाओ बेटा आईआईटी की तैयारी करो, जेईई की तैयारी करो, आप अभी नर्सरी में हो, आईआईटी की जाए ज्वाइन कर लो। तो जनरली मैं ये समझता हूँ कि अभी वो फिफ्थ और सिक्स्थ क्लास में है, तो यहाँ पर वो जो पीरियड है उसका वो अभी आईआईटी के प्रिपरेशन के लिए वैलिड नहीं है। आप वहाँ पर उसका कॉन्सेप्ट क्लियर करवाएं, जो वो मैथमेटिक्स में अलजेब्रा सीखता है, साइंस में बेसिक साइंस सीखता है, तो वो उन चीज़ों पर ज़्यादा टारगेटेड रहे। प्लस आप वो जो सीख रहा है उसको डेली लाइफ में देख सके कि कहाँ क्या हो रहा है, लाइक एवापोरेशन ऑफ वाटर हो रहा है, पानी का वाष्पीकरण हो रहा है, तो वो उस चीज़ को देखे कि हाँ ये ऐसा होता है और ये करता है। आईआईटी में वो सीखेगा लेकिन वो उस भीड़ में घुस जाएगा, उस भीड़ में फिर उसको ज़्यादा कुछ दिखेगा नहीं। हम मेले के भीड़ में रहते हैं तो बस हमें ऊपर ऊपर के झूले ज़्यादा अच्छे दिखते हैं, दुकान कोई अच्छी दिखती नहीं। कहने का मतलब ये कि अगर हम उस भीड़ में इन्वॉल्व हो जाएंगे तो हम खुद क्या चाहते हैं हम वो नहीं समझ पाएंगे, हम केवल बस बाहरी दुनिया में जो आकर्षण है उसके उससे प्रभावित होकर के रह जाएंगे। तो चाहिए कि बच्चों को आप मोल्डिंग पीरियड में उनका टाइम दें, उनके, उनका जो इंटरेस्ट है वो इंटरेस्ट उनके अंदर लेकर के आएँ। अगर आप आईआईटी में बच्चों को ले जाना ही चाहते हैं तो आप उसको साइंस में इंटरेक्शन करवाइए, मैथमेटिक्स का इंटरेक्शन करवाइए। ज़रूरी नहीं है कि आप बड़े-बड़े कोचिंग्स में 100 लोगों की, 1000 लोगों की भीड़ में उसको बैठा दें और बस भीड़ चाल में उसको झोंक दें और वहाँ पर वो अपना इंटरेस्ट जो है वो कहीं ना कहीं दबा दे और बस इसमें ही रह जाए।
बिल्कुल, बहुत ही अच्छी बात आपने कही है। स्नेहा, आपसे भी बात करना चाहूँगी, social Media पर अब बात कर लेते हैं, क्या social Media पर एक्टिव आप रहती हैं?
हाँ, मैं social Media पर एक्टिव रहती हूँ, पर मेरा मेन फ़ोकस होता है प्रायोरिटी पढ़ाई है। तो मतलब सिर्फ थोड़ी देर एंटरटेनमेंट के लिए like twenty to thirty minutes, maximum thirty minutes.
आ, कौन से ऐसे ऐप्स हैं जिनको आप यूज़ करती हैं?
WhatsApp and Insta.
अच्छा, यानी कि व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पर आप एक्टिव रहती हैं। अभिषेक जी, इस पर भी अब चर्चा करना चाहूँगी।
जी।
social Media का ज़माना है, यूजुअली बच्चे चाहते हैं कि अपडेटेड रहें प्रोफाइल के हिसाब से भी और सोशली इंटरेक्ट करना सीखें। अच्छी बात है, लेकिन कई बार कुछ बच्चे जो होते हैं वो आ, देखते हैं हम कई बार फ्री फायर जैसे गेम या कई खबरें हमारे पास रोज़ाना आती हैं कि इसमें इवॉल्व होके बच्चे कई बार भटक जाते हैं। ऐसे बच्चों को किस तरह से आप कह सकते हैं संदेश देना चाहेंगे या किस तरह से आप उन्हें गाइडलाइंस समझाना चाहेंगे?
जनरली देखिए यहाँ पर एक टीचर का रोल तो है ही बच्चों को सही चीज़ बताना, बट यहाँ पर जैसे आपने बताया कि कई बच्चे फ्री फायर गेम में इन्वॉल्व हो जाते हैं, पबजी जैसे गेम है, और इसके पहले एक गेम और आया था ब्लू वेल, जहाँ पर बच्चे बहुत सारे अटेम्प्ट भी कर लेते थे, सुसाइडल अटेम्प्ट्स कर लेते थे just to complete that game.
हम्म।
यहाँ पर ज़रूरी होता है कि पेरेंट्स को थोड़ा सा सपोर्ट देना है, क्योंकि बच्चा क्या कर रहा है, एक टीचर जो है वो स्कूल टाइम पे बच्चे पे ध्यान दे सकता है, कोचिंग समय पर ध्यान दे सकता है, बट ज़्यादातर समय वो अपने पेरेंट्स के साथ भी बिताता है। तो यहाँ क्योंकि मोबाइल जो दिलाया वो पेरेंट्स ने ही दिलाया है उसे, तो ये पेरेंट्स की जिम्मेदारी बनती है कि वो देखे कि बच्चा अगर मोबाइल यूज़ कर रहा है तो उसमें क्या यूज़ कर रहा है, कितना यूज़ कर रहा है और कैसे यूज़ कर रहा है। अगर वो घंटों, तीन घंटे, चार घंटे तक वो मोबाइल में लगा हुआ, तो ये पेरेंट्स की जिम्मेदारी बनती है कि आप उससे ये मोबाइल लें और उसको क्या सही है क्या गलत है वो बताएं, क्योंकि वो उस बच्चे के लिए जस्ट एक इंटरटेनमेंट है, वो उसको अच्छा लगेगा ही लगेगा। अगर आप उसको छोड़ देंगे तो वो 24 घंटे अगर खेल सकेगा तो वो 24 घंटे भी खेलेगा। बट यहाँ पर पेरेंट्स की जिम्मेदारी मेन होती है ताकि वो बच्चों को सही गलत समझा सके कि अब बच्चा खेलो, इंटरटेनमेंट के लिए खेलो। ऐसा नहीं है कि गेम्स बुरे होते हैं, फ्री फायर गेम्स, पबजी सारे अच्छे हैं, लेकिन एक पर्टिकुलर टाइम तक आप आधा घंटा खेल लो बस काफ़ी है, थोड़ा सा और एंटरटेनमेंट ले लो, पर्टिकुलर टाइम बना लो कि इतने से इतने टाइम तक आपको गेम खेलना है। वीडियो गेम्स खेलना बुरी बात नहीं है, लेकिन मैं भी खेलता हूँ वीडियो गेम्स, बट ये बच्चों को यही बताता हूँ कि एक पर्टिकुलर टाइम तक खेलिए। आप उसकी लत लगा लोगे, किसी भी चीज़ की अति जो है वो बुरी ही होती है, आपको उससे मेंटल स्ट्रेस भी बढ़ेगा क्योंकि आप पढ़ाई पर फिर ध्यान नहीं, फोकस नहीं हो पाएंगे। और जहाँ तक social Media की बात है, आजकल social Media पे अलग अलग तरीके से ट्रेंड चलता है, तो बच्चे उसी ट्रेंड से ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो जाते हैं और कोशिश करते हैं कि हम भी वैसे ही बने।
हम्म।
तो यहाँ पर जिम्मेदारी एक टीचर की भी है और पेरेंट्स की भी कि उनको ये चीज़ बताना कि क्या सही है और क्या गलत। अगर पेरेंट्स ध्यान नहीं दे पाएंगे तो फिर बच्चा कहीं ना कहीं गलत तरीके से इन्फ्लुएंस हो करके कोई गलत कदम उठा ही लेता है।
बिल्कुल, गाइडेंस की यानी कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस मामले में।
जी।
आ, स्नेहा, आपसे बात करना चाहूँगी, सिंस आपके जैसे कई सारे स्टूडेंट्स आपको आज सुन रहे हैं, आ, तो किस तरह से आप अपने लक्ष्य को निर्धारित करती हैं, अंत में क्या कुछ संदेश उन स्टूडेंट्स को देना चाहेंगे?
मैं सभी स्टूडेंट्स को यही सजेस्ट करना चाहूँगी कि आप जो भी पढ़ रहे हैं वो इफ़ेक्टिव होना चाहिए। आप अपना गोल डिसाइड कीजिए। सबसे पहले गोल ओरिएंटेड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सक्सेस के लिए। जैसा हमारे सर भी बताते हैं कि आप जो भी पढ़ रहे हो उसे बहुत सारा एक साथ लेके मत बैठो कि मुझे आज दो चार इतना सब कुछ पढ़ना है, दो चार घंटे तक पढ़ना है। छोटे छोटे सेक्शंस में चीज़ों को डिवाइड करके पढ़ना चाहिए। मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ, फ्लो चार्ट्स, फ्लो डायग्राम्स और नोट्स से पढ़ती हूँ, क्योंकि नोट्स अगर अपन खुद के बनाते हैं तो वो हमें याद भी रहते हैं क्योंकि वो अपन ने खुद से बनाए हैं।
हम्म।
टीचर्स के नोट्स भी इफेक्टिव होते हैं, बट उससे आइडिया लेके अपन को अपने नोट्स भी बनाने चाहिए। और कॉन्सेप्चुअल स्टडी होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप एक घंटे पढ़ रहे हो और एक घंटे अगर आपने मन ला के पढ़ लिया तो आपको हंड्रेड परसेंट कमांड होनी चाहिए उस टॉपिक पे कि आपने क्या पढ़ा, आपको उस टॉपिक से रिलेटेड हर डाउट क्लियर होना चाहिए। तो ये मतलब नहीं होता है कि आप सिक्स टू सेवन आवर्स पढ़ रहे हो, आप टू आवर्स पढ़ो दिन में, बट जो भी पढ़ रहे हो वो आपको इफेक्टिव हो, वो आपको याद रहे और उससे कॉन्सेप्ट पूरी तरीके से क्लियर हो।
हम्म। बिल्कुल। चलिए अभिषेक जी, यही सवाल आपसे, अंत में क्या कुछ संदेश पेरेंट्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए?
मेरा तो टैगलाइन ही बन गया है, टास्क वर्सेस टाइम करिए, छोटा छोटा टास्क डिसाइड करिए और स्ट्रेस मत लीजिए किसी भी चीज़ का, क्योंकि स्ट्रेस लोगे तो आपको आसान काम भी फिर मुश्किल ही लगेगा।
हम्म। बिल्कुल, चलिए बहुत अच्छा लगा आप दोनों से बात करके और बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। चलिए इसी के साथ हमारे इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नए लक्ष्य के साथ। तब तक के लिए बने रहिए Bansal News के साथ।